शपथ ग्रहण कार्यक्रम कब? आने वाले इक्कीस सितंबर को atishi दिल्ली के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगी। अकेले atishi ही नहीं, उनके अलावा मंत्री पद की भी शपथ दिलाई जाएगी। अब चर्चा ये हो रही है कि कौन-कौन से विधायक मंत्री के रूप में शपथ लेंगे, कौन-कौन लेगा शपथ। अटकलें हैं कि atishi के मंत्रिमंडल में फिलहाल पांच मंत्री शामिल हो सकते हैं। बताया जा रहा है कि मंत्रिमंडल में नए चेहरे को भी मंत्री बनाया जा सकता है। दलित समाज से आने वाले एम एल ए मुकेश अहलावत पर दांव चला जा सकता है। बता दें कि मुकेश अहलावत सुल्तानपुर माजरा से आम आदमी पार्टी के विधायक हैं। पार्टी आगामी विधानसभा चुनाव से पहले दलित चेहरे को सामने ला सकती है। आपका नया दलित चेहरा। राजेंद्र पाल और राजकुमार आनंद के इस्तीफे के बाद कैबिनेट में दलित मंत्री नहीं था। गोपाल राय, कैलाश गहलोत, सौरभ भारद्वाज और इमरान हुसैन मंत्री बन सकते हैं। atishi की कैबिनेट में जो पांच नाम हैं, इनमें से चार पहले भी मंत्री पद पर रहे हैं। पार्टी की मंशा है कि सभी वर्गों के लोगों को मंत्रिमंडल में प्रतिनिधित्व मिल सके। बता दें कि दिल्ली की मौजूदा विधानसभा का कार्यकाल साल दो हज़ार पच्चीस तक का है। सादगी भरा रहेगा शपथ समारोह। बीते सत्रह सितंबर को Arvind Kejriwal ने मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दिया था। atishi सुषमा स्वराज और शीला दीक्षित के बाद दिल्ली की तीसरी महिला सीएम होंगी। atishi का शपथ समारोह राजभवन निवास में आयोजित होने की संभावना है।
बताया जा रहा है कि atishi का शपथ ग्रहण समारोह सादा रहने की उम्मीद है।